हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे चैनल एजुकेशन विद Gaurav में। दोस्तों, हम पढ़ रहे हैं uttarakhandlecturer chemistry के लिए जो है तैयारी कर रहे हैं और उसी सीरीज में जो है हम पढ़ रहे थे पीरियोडिक टेबल वाला जो चैप्टर है, ठीक है। तो फ्रेंड्स, पीरियोडिक टेबल के अंदर जो है काफ़ी चीज़ें मैंने पिछले प्रीवियस वीडियो के अंदर डिस्कस की थी। आज की वीडियो के अंदर जो है कुछ और चीज़ें उसमें रह गई थी, जिसमें कि बेसिकली आपका एटॉमिक जो रेडियाई ionization एनर्जी वाला और electron affinity, ये सब चीज़ें रह गई थी, तो उसको हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे, ठीक है। साथ के साथ जो है कुछ शॉर्ट ट्रिक्स भी देखेंगे जिसके माध्यम से हम जो एलिमेंट्स हैं उनके नाम आसानी से याद रख सकते हैं। तो आप लोग वीडियो को ध्यान से देखिए, लास्ट तक मेरे साथ बने रहिए और इसका जो पीडीएफ है वो मैं ग्रुप के अंदर डाल दूंगा, तो आप वहां से इसको देख सकते हैं। चाहे तो आप प्रिंट आउट करा लीजिए, चाहे तो आप उसको लैपटॉप में डाल के या अपने टैबलेट में डाल के उसको पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का सेशन। तो फ्रेंड्स, आज हम सबसे पहले बात करने वाले हैं कि किस प्रकार से हमें जो एलिमेंट्स हैं उनको याद रखना है। तो, उम, I hope आप लोगों को ये चीज़ पहले से आती होगी, लेकिन फिर भी मैं, मैंने, मैंने सोचा कि एक तरह से आपको बता देता हूँ, क्योंकि आजकल पीरियोडिक जो टेबल है उसको याद करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है जब आप तैयारी कर रहे हो, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें किस प्रकार से हमें एस ब्लॉक की याद रखनी है, तो ये, ये चीज़ें आप जानते हैं, लेकिन फिर भी मैं बता रहा हूँ। अगर हम बात करें एस ब्लॉक के जो ग्रुप वन है उसको याद रखने की तक, तरीका, तो यहाँ पर hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium और फ्रेंसियम ये होता है हमारे पास। तो याद रखने का तरीका है है लीना की रब से फरियाद। तो ये इसके माध्यम से हम आसानी से इसको याद रख सकते हैं, इसको याद करना है बस, है ना। जहाँ पर ये आपको दिख रहा है कि आसानी से हम जब ये याद करेंगे तो हमें ये आसानी से याद हो जाएगा। उसी प्रकार से अगर हमें याद करना है इस ग्रुप टी सेकेंड ग्रुप को, तो उसको हमको याद रखना है किसके माध्यम से, बेटा मांगे कार स्कूटर बाप राजी, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए बेरिलियम, मैग्नीशियम, आपका calcium, strontium, barium and radium, है ना। तो इस तरीके से ये एस ब्लॉक को हम पूरी अच्छे तरीके से याद रख सकते हैं। नेक्स्ट देखिए पी ब्लॉक। तो पी ब्लॉक के अंदर भी कुछ ट्रिक्स हैं याद करने के लिए। सबसे पहले हम जानते हैं कि पी ब्लॉक कहाँ से शुरू होता है, तो हम जानते हैं तेरह से लेकर अट्ठारह तक जो है हमारा पी ब्लॉक जाता है, तेरह ग्रुप तेरह से और ग्रुप अट्ठारह तक, ओके। तो यहाँ पर अगर हम ग्रुप थर्टीन की बात करें तो सबसे पहले आपके पास है, हम्म, जो पहली ट्रिक है वो है बैंगन आलू गाजर इन थैली। तो यहाँ पर इसका मतलब हो जाएगा beryllium, sorry B boron, aluminium, gallium, indium और थैलियम, है ना। तो ये आपके पास ग्रुप थर्टीन हो गया, इसको आसानी से आप याद रख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है आपके पास ग्रुप फोर्टीन जिसमें आपके पास शॉर्ट ट्रिक्स है, कहे सीता जी सुनो प्रभु, ठीक है। तो उसके माध्यम से देखिए फोर्टीन तो जो ग्रुप है उसमें कार्बन हो गया, सिलिकॉन, जर्मेनियम और आपका एस एन और ये होता है आपका टिन के लिए, और पीबी जो होता है लेड के लिए, ओके। फिर आपके पास जो ग्रुप फिफ्टीन है उसके लिए शॉर्ट ट्रिक्स है नाना पाटेकर असरानी सब बीमार। तो यहाँ पर देखिए आप, आपका नाइट्रोजन, फास्फोरस, आपका arsenic, S B, S B यानी कि एंटीमनी, और आपका बी आई यानी कि बिस्मथ, ठीक है। तो इस तरीके से आप ग्रुप फिफ्टीन को याद रख सकते हैं। उसके अलावा आप नेक्स्ट ग्रुप सिक्सटीन, ग्रुप सिक्सटीन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये याद नहीं रहता है, तो उसके लिए है तरीका ओल्ड स्टाइल से टीपो, ओके, यानी कि ओल्ड यानी पुराने स्टाइल से टीपो यानी किसी चीज को उठाओ। तो उसके लिए ये देखिए आपको याद रख सकते हैं हम ऑक्सीजन, आपका सल्फर, सेलेनियम, टेलेरियम और पोलोनियम, इस तरीके से आप इसको याद रख सकते हैं। फिर आपके पास ग्रुप सेवनटीन है, तो ग्रुप सेवनटीन जो है आपके हेलोजन्स हैं, तो ये आसानी से वैसे भी याद रहते हैं, लेकिन फिर भी अगर किसी को याद नहीं रहता है तो वो इसके माध्यम से याद कर सकता है। फिर कल बाहर आएगा auto, fluorine, chromine, bromine, iodine, astatine, तो ये वैसे भी याद रहता है, इसको इसको शॉर्ट ट्रिक्स के माध्यम से याद करने की जरूरत नहीं है, नॉर्मली भी ये याद रह जाता है। और इसी प्रकार से ग्रुप एटीन है दोस्तों, जिसमें कि हमारे पास आती हैं नोबल गैसेस या जिनको इनर्ट गैसेस भी कहा जाता है। तो यहाँ पर इनकी शॉर्ट ट्रिक्स है हीना, नीना और करीना एक्सरे रंगीन, हीना, नीना और करीना का एक्सरे रंगीन, यानी कि helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडन। तो इस प्रकार से हम इस के ये हमने सारे के सारे पी ब्लॉक्स को याद करने की ट्रिक्स देख ली है। फिर नेक्स्ट आपके पास डी ब्लॉक, तो डी ब्लॉक को हम सीरीज में याद रखेंगे क्योंकि हमारे पास यहाँ पे three D series, four D series इस प्रकार से होती है, तो उसको इस तरीके से याद रखना ज़्यादा जरूरी है। और वैसे भी स्कैंडियम से लेकर और जिंक तक के जो ये एलिमेंट है ये वैसे भी बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। आगे जितने भी क्वेश्चंस वगैरह आएंगे कहीं उसमें डी ब्लॉक के अंदर ये ट्रांजिशन, डी डी ट्रांजिशन, इन सब में जो है इस इनका नाम और इनका जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो आपको याद रखना बहुत जरूरी है, ठीक है। तो आपका स्कैंडियम हो गया, टाइटेनियम, वेनेडियम, आपका chromium, manganese, iron, cobalt, nickel, copper और जिंक। तो इसके लिए शॉर्ट ट्रिक्स क्या है, science teacher Vinita Kumari madam Fevicol से नहीं टूटेगा जनाब, ठीक है। तो ये इनका एक शॉर्ट ट्रिक हो गया, science teacher Vinita Kumari madam Fevicol से नहीं टूटेगा जनाब। तो इसके माध्यम से हम इसको याद रख सकते हैं, वैसे भी इसको नॉर्मली याद हो जाने चाहिए। फिर नेक्स्ट है आपका यारी जरा निभाना मौत तक, रुकावट राह में पड़े आगे कूद जा, ठीक है। तो ये शॉर्ट ट्रिक है सेकंड जो सीरीज है three D sorry D block के अंदर, जिसमें कि बेसिकली ये क्या है, यैट्रेनियम हो गया, फिर आपका जिरकोनियम हो गया, फिर आपका नियोबियम हो गया, फिर ये आपका मॉलिब्डेनम हो गया, फिर आपके ये हो गया टेक टेक्नियम, फिर आपका रोहो आ, क्या क्या नाम, रुथो रुथोनियम है इसका, हाँ रुथोनियम हो गया, फिर ये आपका रोडियम हो गया, फिर आपका पैडेलियम हो गया, और फिर नेक्स्ट है आपका सिल्वर, और ये आपका कैडमियम, ठीक है। तो इस तरीके से हमें ये ट्रिक के माध्यम से इसको याद रखना है। नेक्स्ट है आपके पास जो आपका थर्ड जो सीरीज है, इसमें जो याद रखनी है वो है लेंथेनाइट के बाद। लेंथेनाइट के बाद आप जानते हैं कि बाकी के जो एलिमेंट्स हैं अट्ठावन से लेकर इकहत्तर तक, तो वो आपके एफ ब्लॉक में चले जाते हैं। तो यहाँ आपके लेंथेनम, लेंथेनम के बाद सीधे बहत्तर वाला हॉफनियम आता है। तो उसके लिए यह तरीका है ला हफ्ता वर ना रे, उससे इधर पिटाई और होगी। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, तो लेंथेनम हो गया, हाफनियम हो गया, आपका ये टी ए होता है आपका टेन टेंटेलम, फिर आपका ये डब्ल्यू आपका हो गया वोल्फे वोल्फेरनम है करके होता है कुछ, और आर ई होता है आपका रे, रेहेनियम, फिर आपका ओ एस तो ऑस्मियम होता है हम जानते हैं, फिर I R iridium होता है, पी टी होता है आपका प्लेटिनम, फिर होता है ए यू यानी कि गोल्ड के लिए कहते हैं, और एच जी यानी कि मरकरी, है ना। तो ये कुछ तीन सीरीज हैं जो डी के अंदर हमको याद रखनी है, ओके। फिर आपके पास चलते हैं एफ ब्लॉक में। तो एफ ब्लॉक के अंदर जो है आपका पहली है लेंथेनाइट सीरीज, जिस, जिसके लिए शॉर्ट ट्रिक है Sita Prasad and Poonam Sharma Europe घूमने गए तब डायरिया हो गया और तुम अभी लौटो, ठीक है। तो इस तरीके से ये पूरा एक पूरी की पूरी जो एफ ब्लॉक है उसको इसके माध्यम से याद रखा जा सकता है। और ये नाम किस प्रकार से होते हैं, सीरियम हो गया आपका, उसके बाद ये थोड़ा इनके नाम कॉम्प्लिकेटेड हैं, पर परसोडियम परसोनोडियम करके है कुछ, फिर ये आपका नियो डी नियोडीमियम हो गया, फिर आपके पास ये है आपका प्रोमिथियम, फिर आपके पास सैम्ब्रियम है ये, फिर आपके पास ये यूरोपियम हो गया, फिर आपके पास ये गैंडोलियम गैंडोलियम हो गया, फिर आपके पास टर टर्बोनिल टर्बोम करके कुछ है इसका। तो खैर आप लोग इसको देख लीजिए, नाम थोड़ा इसका कॉम्प्लिकेटेड है उच्चारण करने में, ठीक है। तो ये खैर इसको शॉर्ट ट्रिक्स के माध्यम से एफ ब्लॉक भी कई बार पूछ लिया जाता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट है आपके पास सेकंड जो एफ जो एक्टिनाइट सीरीज है, तो उसको भी याद करना जरूरी है। वैसे तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी कई बार इससे क्वेश्चन हो सकता है, बीच का कोई एलिमेंट उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पूछ लिया जाए तो उस स्थिति में आपको याद होना जरूरी है। तो उसके लिए याद रखना है, थोड़ा पापड़ और नापो, पुराने आम कम बिकेंगे काफी ऐसे।
फरमाओ, कॉफी ऐसे फरमाओ, मैडम नाश्ता लाओ, ठीक है। तो ये पूरी की पूरी सीरीज आपको इसके माध्यम से याद रखनी है। चलिए आगे अब हम देखते हैं जो हमने कल पढ़ा उससे आगे। तो हम आज बात करेंगे metal, non metals and metalloids. तो फ्रेंड्स हम जानते हैं in a periodic table the elements on the far left side of a period are most metallic. तो जो हम फार लेफ्ट साइड देखते हैं वो सबसे ज्यादा मेटलिक हैं, ये हम जानते हैं। While those on far right side are most non metallic. इसका मतलब जब हम लेफ्ट से राइट की तरफ जाते हैं तो आपका नॉन मेटेलिक कैरेक्टर इंक्रीज होता है। एक्सेप्ट अगर हम हाइड्रोजन को छोड़ दें तो उसके अलावा जो गैसियस एलिमेंट्स हैं all are found at top <coughs> sorry found at top right extreme right sorry top extreme right of the table. जैसे कि आप देख सकते हैं कि नाइट्रोजन हो गया आपका, ऑक्सीजन, फ्लोरीन, क्लोरीन, तो ये सब टॉप राइट जो है आपके पाए जाते हैं जितनी भी हमारी ये गैसियस एलिमेंट्स हैं। And in the right hand vertical columns में आपके नोबल गैसेस हैं। There are only two liquid, हमारे पास टू लिक्विड एलिमेंट्स यहाँ पर पाए जाते हैं, जिसमें कि आपका एक तो मेटल हो गया जो कि है मरकरी एच जी, एंड दूसरा एक नॉन मेटल होगा जो कि है ब्रोमीन, ठीक है। तो ये रूम टेम्परेचर पर लिक्विड स्टेट में रहते हैं, तो इसीलिए इनको, उम, लिक्विड जो है एलिमेंट कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए, the majority of elements are metals, ठीक है। जितने भी मेजोरिटी एलिमेंट्स हैं वो क्या है, मेटल है, यानी कि धातुएँ हैं। लगभग अठहत्तर परसेंट जो एलिमेंट्स हैं वो आपकी धातुएँ हैं। On moving, moving from left to right across a period the metallic character of the element decreases, ठीक है। On descending a group the periodic table the metallic character increases. तो ये हम बा-, पहले भी बताया मैंने अभी <coughs> कि लेफ्ट से जो राइट है अगर उसमें चलते हैं तो मेटेलिक जो कैरेक्टर है वो डिक्रीज होता है, वाइल अगर हम ऊपर से नीचे की तरफ ग्रुप में जाते हैं तो जो मेटेलिक कैरेक्टर है वो इंक्रीज होता है। Okay, this is particularly apparent in the group fourteen and fifteen. तो अगर हम ग्रुप और फोर्टीन और फिफ्टीन की बात करें तो वहां पर हम देख सकते हैं which begins with non-metallic carbon and nitrogen and end with the lead and bismuth. तो वहां पर हम क्लियरली ये चीज देख सकते हैं। फोर्टीन ग्रुप में देखिए सबसे ऊपर जो है स्टार्टिंग हो रहा है किससे, कार्बन से, जो कि एक नॉन मेटल है। नाइट्रोजन देखिए फोर्टीन फिफ्टीन ग्रुप में जो कि नॉन मेटल है, लेकिन जब हम नीचे आते हैं तो यहाँ पर आते नीचे आते आते ग्रुप के अंदर खत्म होने पर ये किस पे लास्ट में क्या है, उसमें लेड है और आपका बिस्मथ है जो कि एक मेटल है। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि नीच, ऊपर से नीचे आने में किस क्लियरली जो मेटेलिक कैरेक्टर है वो इंक्रीज हुआ है। Non metals are generally gases and soft solid that do not conduct electricity, ठीक है। तो जो भी आपके नॉन मेटल्स हैं वो क्या होते हैं, जनरली वो गैसेज होती हैं, ये हम देखते हैं, और ये तो वो सॉफ्ट सॉलिड होते हैं और वो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करते हैं। Some elements have intermediate properties and some classified as a separate group called semi metals और मेटलॉइड्स। तो इनमें से कुछ ऐसे भी होंगे जो कि मेटल्स और नॉन मेटल्स के बीच की प्रॉपर्टी रखते हैं, जैसे कि आपका सिलिकॉन हो गया, जर्मे, जर्मेनियम हो गया। तो इस प्रकार के जो मेटल्स हैं वो आपको सेमी मेटल्स कहलाएँगे इस प्रकार के एलिमेंट्स, और उन्हीं को हम मेटलॉइड्स भी कहते हैं। तो आई होप आप लोग मेटल, नॉन मेटल और मेटलॉइड्स समझ गए होंगे, ठीक है। एक क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन है, <coughs> एक minute, classified each of the following elements into metals, non metals and metalloids. तो यहाँ पर कुछ एलिमेंट्स हैं, उनको हमने मेटल, नॉन मेटल और मेटलॉइड्स में देखना है। तो हम जानते हैं कि इसमें आपका जो कैल्शियम हो गया वो आपका मेटल हो गया ऑब्वियसली, है ना, कॉपर आपका मेटल हो गया, आपका सीजियम जो है मेटल हो गया, एस एस एन जो है वो टिन मेटल, मेटल हो गया, और जो ये आपका क्लोरीन हो गया और कार्बन ये नॉन मेटल हो गया, और सिलिकॉन इसमें आपका मेटलॉइड हो गया। तो इस प्रकार से हम अलग-अलग इसको देख सकते हैं। नेक्स्ट देखिए periodic trends in properties of elements. तो अब हम कुछ प्रॉपर्टी ऑफ एलिमेंट्स के संदर्भ में पीरियोडिक ट्रेंड्स को देखेंगे। सबसे पहले बात करेंगे atomic radii की, ठीक है ना। तो परमाणु त्रिज्या जिसको कहा जाता है atomic radii, तो ये क्या होती है? The radius of an atom in the distance from the nucleus to outermost electron, there is a general decrease in the radii from left to right across the representative elements groups and increase in the radii down the group. तो भाई जो atomic radii है वो क्या होती है कि जो आपका न्यूक्लियस है और उससे आउटर मोस्ट जो इलेक्ट्रॉन्स है उसकी तरफ उसके बीच में एक जो डिस्टेंस होती है। अगर ये न्यूक्लियस है सपोज और यहाँ पर जो आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन होगा इनके बीच में एक जो डिस्टेंस होती है that is called atomic radius. और ये हम जनरल डिक्रीज देखते हैं रेडियाई का फ्रॉम लेफ्ट टू राइट। तो लेफ्ट टू राइट में जाने में चूँकि साइज ऑफ एटम जो है डिक्रीज हो रहा है तो उसके हिसाब से जो है आपका एटॉमिक जो रेडियाई है वो भी डिक्रीज होगी। जबकि अगर हम डाउन द ग्रुप जाते हैं तो उसमें एक इंक्रीज देखा जाता है, ठीक है, क्योंकि डाउन द ग्रुप में जो है ऑब्वियसली जो एटॉमिक जो नंबर्स हैं वो बहुत तेजी से बढ़ते हैं और उतनी तेजी से बढ़ते हैं जिसके कारण से जो number of principal quantum number होगी वो बहुत तेजी से इंक्रीज होगा और एटॉमिक रेडियस भी बढ़ेगी, ठीक है ना। अ, देख लेते हैं, across a row to the table there is a progressive decrease in the size of the atom with, uh, within molecules as the effective nuclear charge grows across a row, the size of atom decreases. तो जैसे जैसे हम पीरियड में बढ़ रहे हैं लेफ्ट से राइट, लेफ्ट से राइट की तरफ को इस तरह, इस तरीके से लेफ्ट से राइट, तो हमारा जो इफेक्टिव न्यूक्लियर, न्यूक्लियर चार्ज है वो इंक्रीज हो रहा है और जिसके कारण से वो क्या करेगा, जो आउटर इलेक्ट्रॉन है उसको और तेजी से जो है अंदर की तरफ खींचेगा और जिसके कारण से जो है एटम जो है उसकी रेडियाई जो है वो डिक्रीज होनी शुरू हो जाएगी। जैसे कि फॉर एग्जांपल के लिए on moving from lithium to beryllium, lithium से बेरिलियम की तरफ जब हम आगे बढ़ते हैं तो एक एक्स्ट्रा जो है positive charge is added on the nucleus and an extra orbital electron added. तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जब हम आपका लिथियम से और बेरिलियम की तरफ बढ़ रहे हैं तो एक इलेक्ट्रॉन और आ गया है न्यूक्लियस के अंदर, एक और जो है सॉरी पॉजिटिव जो चार्ज प्रोटॉन आ गया है, जिसके कारण से जो न्यूक्लियस का जो टोटल इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज होगा वो इंक्रीज हो जाएगा, जिसके कारण से जो रेडियाई है उसमें कमी आएगी। Increasing in the nuclear charge result in all the orbital electrons being pulled close to the nucleus and in given period the alkali met-, alkali metal is the la-, largest atom and the halogens are the smallest. तो इसी के कारण से हम देख सकते हैं कि जहां पर एस ब्लॉक में जो एल्कली मेटल्स हैं उनमें वो लार्जेस्ट होते हैं, लेकिन जब हम यहाँ से यहाँ तक हेलोजन्स तक पहुंचते हैं तो हमारे पास स्मॉलेस्ट जो मेटल्स हैं वो दिखाई देते हैं, ठीक है ना, सॉरी स्मॉलेस्ट जो एलिमेंट्स हैं वो दिखाई देते हैं, उनका जो रेडियस है वो और कम हो जाता है, ठीक है। As we go down any particular group of the periodic table, the radii of elements increases by large amount due to successive use of orbital having principal quantum number n one higher than last, ठीक है। Extra shells of electrons being added and this outweigh the effect of increasing nuclear charge. तो बेसिकली हुआ क्या कि जो डाउन द ग्रुप जाने में इतनी तेजी से जो है जो क्वांटम नंबर है इंक्रीज हुए हैं कि जो नंबर ऑफ सेल्स हैं वो बढ़ गई हैं। पहले सपोज ये था तो अगर ये एन बढ़ेगा तो नंबर ऑफ सेल्स बढ़ जाएंगे और इसके कारण से ऑब्वियसली जो न्यूक्लियस होगा उसका जो चार्ज है, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज है वो आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉनों के ऊपर उतना नहीं होगा, क्योंकि एक तो अंदर वाले जो ग्रुप होंगे उसमें जो इलेक्ट्रॉन होंगे उनका कुछ शील्डिंग इफेक्ट भी होगा, तो जाहिर सी बात है बाहर वाली जो इलेक्ट्रॉन्स के वो ज़्यादा फ्री होंगे और इलेक्ट्रॉन क्लाउड और ज़्यादा एक्सपेंड हो जाएगा और उसके कारण से जो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज है वो आउटवे हो जाएगा, इसलिए उसका इफेक्ट उतना ज़्यादा नहीं होगा और उसके कारण से लगातार atomic radii इंक्रीज हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ ये टेबल है, इसमें हम देख सकते हैं कि जब हम यहाँ lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon इधर से इधर की तरफ बढ़ रहे हैं तो हमारे पास लगातार इसमें कमी आ रही है, है ना। आ, जो पॉजिटिव है उसमें ऑब्वियसली कमी आती है नॉर्मल एलिमेंट से, वो भी हम देखेंगे। तो इस प्रकार से कमी आ रही है, जबकि आप डाउन द ग्रुप जा रहे हैं तो यहाँ पर डाउन द ग्रुप जो है उसमें थोड़ा-थोड़ा इंक्रीज देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो ये कुछ ट्रेंड्स जो हैं वो पीरियोडिक टेबल में देखे जा सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है आपके पास आयनिक रेडियाई।
Metals usually form positive ions, तो यूजुअली जो है मेटल्स जो हैं वो पॉजिटिव आयंस बनाते हैं, ये हम जानते हैं। Metals ions are smaller than the atom from which they are formed for two reason. तो दो कारण हैं क्यों जो है उनकी जो रेडियाई है वो ऑब्वियसली कम है, है ना। मेटल्स आयन आर स्मॉलर क्यों है, वो नॉर्मली जो एटम जिससे वो बनते हैं, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इनकी जो पॉजिटिव वाले हैं उनकी जो उसमें कमी आ रही है। लिथियम का 152 है जबकि लिथियम पॉजिटिव का 60 है। तो इसका रीजन क्या है, उसका रीजन देख लेते हैं। उसके दो रीजन है। सबसे पहले तो फर्स्ट है the whole of electrons outer shell is usually ionized that is removed. तो आयनाइज्ड जो आउटर सेल होगा वो यूजुअली जो है पॉजिटिव चार्ज में रिमूव हो जाता है। तो पहला कारण तो ये हो गया। दूसरा, इस second factor is the effective nuclear charge when a positive ion is form, the number of positive charges on the nucleus exceed the number of orbital electrons and effective nuclear charge is increased. तो यहाँ पर जो पहला इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा, एक इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा, तो ऑब्वियसली इलेक्ट्रॉन जो है पहला एक इलेक्ट्रॉन जो है आउटर मोस्ट ऑर्बिटल से हमारा निकल के आग निकल, यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन थे, एक निकल गया, लेकिन जो न्यूक्लियस में पॉजिटिव चार्ज है यानी कि प्रोटॉन है वो तो उतना ही रहेंगे, तो उनका जो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज है वो दूसरे इलेक्ट्रॉन के ऊपर ज्यादा तेजी से लगेगा और जिसके कारण से वो रेडियाई है उसमें कमी आ जाएगी। तो इसका मतलब जो पॉजिटिव हो, एक इलेक्ट्रॉन देने के बाद जो एक पॉजिटिव आयन बनेगा उसकी रेडियाई कम हो जाएगी, ठीक है। तो ये यहीं पर इसी, इसी बात को एक्सप्लेन किया गया है। Thus the electrons are pulled in further reducing the size, ठीक है। तो जो दूसरा इलेक्ट्रॉन होगा वो क्या करेगा, पुल करेगा उसको अंदर और वो क्या करेगा, रिड्यूस करेगा साइज को, ठीक है। When the negative ions is formed, जबकि नेगेटिव जो आयन बनेगा, one more electron is added to the atom, the effective nuclear charge is reduced, hence the electron cloud expand, negative ions are bigger than the corresponding atoms. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो एक एटम है उसका जब हम उसमें एक इलेक्ट्रॉन को ऐड करके उसको नेगेटिव बना रहे हैं तो जो उसकी रेडियाई है उसमें देखो 128 से बढ़कर जो है ये हो गई है वो 272, क्योंकि नेगेटिव आने पर उसमें एक्स्ट्रा जो है इलेक्ट्रॉन्स ऐड हो रहे हैं, ठीक है। तो उस स्थिति में ये चेंज हो रहा है। लेकिन जब हम इसमें दूसरे वाले में देखते हैं कि लिथियम से एक इलेक्ट्रॉन निकल रहा है तो 304 पिकोमीटर से घटकर 120 पिकोमीटर पर ये पहुँच गई। तो उस स्थिति में जो है आपका दो चीजें, दो, दो चीजों ने काम किया। एक तो आपका, अ, जो आउटर सेल से जो है इलेक्ट्रॉन निकला है, आ, उसका क्लाउड कम होने के कारण, और दूसरा जो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज है उसको इंक्रीज होने के कारण, ठीक है। तो हमेशा जो है इसके अंदर इंक्रीज देखा जा सकता है। जैसे कि आप, आपका ये एफ ई है तो उसके नॉर्मल 232 है, जबकि उसके अंदर जो दो इलेक्ट्रॉन है वो निकालने पर ये एफ ई टू पॉजिटिव हुआ तो 152 पिकोमीटर रह गई है, और जब एक इलेक्ट्रॉन और निकाला एफ ई थ्री पॉजिटिव हुआ तो 128 पिकोमीटर ये रह गई। तो इस प्रकार से जो है जो साइज ऑफ एटम्स है वो उसको इलेक्ट्रॉन गेन और लॉस करने से उसमें चेंजेस आते हैं, ठीक है। अगला देखिए नेक्स्ट, अब हम बात करेंगे नेक्स्ट आयोनाइजेशन एंथैल्पी की। The energy required to remove the most loosely bound electrons from an isolated gaseous atom is called ionization enthalpy, ठीक है। तो जो एक गैसियस अवस्था में एटम है, आयनाइज्ड गैसियस स्टेट में, उसके जो आउटर इलेक्ट्रॉन है उससे एक इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए जितनी एनर्जी चाहिए वो उसकी फर्स्ट आयनाइजेशन एंथैल्पी होगी। उसी प्रकार से जब दूसरा निकालेंगे तो वो सेकेंड आयनाइजेशन एंथैल्पी होगी, ये हम जानते हैं। इसको आयनन आयनाइजेशन एनर्जी भी कहा जाता है और हिंदी में कहा जाता है आयनन ऊर्जा, ठीक है। It is measure in kilojoule per mole, तो किलोजूल पर मोल में मेजर करते हैं हम जानते हैं। Factor that influence the ionization of enthalpy are, तो क्या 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 फैक्टर्स हैं जो इन्फ्लुएंस करते हैं। सबसे पहले तो साइज ऑफ एटम, भाई जितना बड़ा साइज ऑफ एटम होगा इलेक्ट्रॉन निकालना उतना आसान हो जाएगा, और जितना छोटा एटम होगा उतना मुश्किल होगा, तो इसलिए ये इफेक्ट करेगा। दूसरा, the charge on the nucleus, nucleus पर कितना चार्ज है उसके हिसाब से जो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज जो है डिपेंड करेगा, और वो अगर न्यूक्लियस पे चार्ज अधिक है तो वो ज़्यादा एनर्जी की रिक्वायरमेंट होगी इलेक्ट्रॉन को रिमूव करने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास how electrons sorry how effectively the inner electron shell screen the nuclear charge, तो ये भी डिपेंड करेगा क्योंकि जो अंदर के इलेक्ट्रॉन्स हैं वो अगर न्यूक्लियर चार्ज को सील्ड कर देंगे, जिसको सील्डिंग इफेक्ट कहते हैं, तो उस स्थिति में बाहर के इलेक्ट्रॉनों पर न्यूक्लियस का उतना ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा, और उस स्थिति में भी कहीं ना कहीं जो आपका ये एंथैल्पी है ये कम हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास the type of electrons involve, जिसमें कि आपका एस पी डी एफ, तो जो और अलग-अलग प्रकार के ऑर्बिटल्स हैं उनके कारण भी जो है इफेक्ट पड़ता है, क्योंकि उनके ओरिएंटेशन सबकी अलग-अलग होती है। अब वो कैसे होती है अभी देखेंगे हम उसको। पहला आप ये टेबल देखिए, इस टेबल को देखने पे हमें क्या पता चलता है, लिथियम का जो फर्स्ट आयनाइजेशन एंथैल्पी है वो 520 है, जबकि सेकंड आपका 7296। उसी प्रकार ग्रुप सेकंड में देखिए बेरिलियम की 899 है, जबकि सेकंड सत्रह सौ सत्तावन है। थर्ड में जाते हुए ये कितनी इंक्रीज हो गई, तो लगातार जो है वो इलेक्ट्रॉन, पहला इलेक्ट्रॉन निकालना तो आसान है, लेकिन उसके बाद का इलेक्ट्रॉन निकालना उतना आसान नहीं है, क्योंकि जब एक इलेक्ट्रॉन निकल गया तो उस स्थिति, उसके बाद जो न्यूक्लियस है उसका जो आपका चार्ज होगा, न्यूक्लियस होगा, वो उस बाकी के बचे हुए जो इलेक्ट्रॉन है उसको और तेजी से जो है वो क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा, जिसकी स्थिति में उसको निकालना और मुश्किल हो जाएगा और ज्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी, ठीक है। तो इसी कारण से ये इस प्रकार के डेटा ऑब्जर्व किए गए हैं, ठीक है। उसके बाद ऑर्बिटल्स के ऊपर किस प्रकार से डिपेंड करता है, the S P D and F electrons have orbitals with different shapes. तो ये हम जानते हैं, पहले हमने देखे हैं कि इनके अलग अलग शेप होते हैं। N S electron is penetrate nearly to the nucleus and therefore more tightly held than P electrons. तो जो एस इलेक्ट्रॉन है वो ज़्यादा टाइटली हेल्ड होता है क्योंकि उसको वो बिल्कुल न्यूक्लियस के पास होता है, और उसका शेप देखिए आप, उससे आपको पता लग जाएगा। अगर पी इलेक्ट्रॉन है उनका जो शेप है वो थोड़ा डम्बल शेप है, तो वो इलेक्ट्रॉन थोड़ा दूर दूर होंगे, तो वो ज़्यादा उतने कम, उतने ज़्यादा टाइटली हेल्ड नहीं होंगे। इसी प्रकार डी में और दूर होंगे और एफ में और ज़्यादा दूर होंगे। तो ये एक सीरीज जो है इलेक्ट्रॉन्स की होगी आयनाइजेशन एंथैल्पी के लिए, ठीक है। तो ionization enthalpy are in order S P D F. तो इसीलिए इसका जो पीरियोडिक टेबल है उसमें एक रेगुलर ऑर्डर फॉलो नहीं होता है, ठीक है ना। नेक्स्ट देखिए, इन जनरल हम बात करें तो आयनाइजेशन एंथैल्पी जो है वो decrease on descending the group, descending the group यानी कि ग्रुप में नीचे जाने पर डिक्रीज होती है, and increase the crossing a period, और पीरियड में जब हम बढ़ते हैं तो वो आपका इंक्रीज होती है, क्योंकि भाई डाउन द जो पीरियड है, सॉरी जब हम पीरियड की में इधर को बढ़ रहे हैं लगातार तो क्या हो रहा है, size of atom increase decrease हो रहा है, और साइज ऑफ एटम डिक्रीज होगा तो इलेक्ट्रॉन जो है ज़्यादा पास आ जाएंगे न्यूक्लियस के और उनको निकालना बहुत मुश्किल होता जाएगा। तो इसीलिए जो है आयनाइजेशन एंथैल्पी जो है गिर रही है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए आपका ये कुछ डेटा है। अगर हम बात करें इसमें देखिए आप lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, यहाँ से यहाँ तक किस प्रकार से जो है 520, 899, 801 इस तरीके से ये लगातार इंक्रीज हो रहा है। अगर हम डाउन द ग्रुप जाएं तो ये डिक्रीज हो रहा है, ठीक है। तो डाउन द ग्रुप में ये पूरे टेबल के अंदर आप देख सकते हैं, पहले जो है हाइड्रोजन में इतनी थी, फिर और लिथियम में कम, फिर सोडियम में और कम, इस तरीके से नीचे जो है ये डिक्रीज हो रहा है। और क्यों डिक्रीज हो रहा है, क्योंकि साइज जो है वो नंबर ऑफ सेल्स बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं। नंबर ऑफ सेल्स बढ़ेंगे तो आपका जो न्यूक्लियर चार्ज है उसका भी इफेक्ट बहुत कम हो जाएगा, तो बाहर का जो इलेक्ट्रॉन है उस पर सील्डिंग जो इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस है उसका न्यूक्लियर चार्ज है उसका इफेक्ट भी कम हो जाएगा और उसको निकालना आसान होता चला जाएगा, ठीक है। तो ये है आपके पास आयनाइजेशन एंथैल्पी का ट्रेंड। फिर नेक्स्ट देखिए आपके पास अगला है आपका Electron gain enthalpy, the energy released when an electron, sorry, an extra electron is added to neutral gaseous atom is called the electron gain enthalpy delta EG। तो इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी आपने ये पहले भी पढ़ा होगा कि जब एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन जो है हम किसी एटम के अंदर ऐड करते हैं तो उस स्थिति में जो है जो एनर्जी रिलीज होती है उसको हम क्या कहते हैं, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी कहते हैं। Usually on only one electron is added forming a uninegative ion. तो यूनिनेगेटिव आयन बनाएगा जब एक इलेक्ट्रॉन ऐड होगा। For example the electronic configuration of halogen allow addition of an electron to form the uninegative ion. इस प्रकार से ये यूनिनेगेटिव आयन जो है वो फॉर्म होगा। Since energy is evolve these terms have negative signs. तो यहाँ पर एनर्जी इवॉल्व होने के कारण से जो भी ये इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी हुई, इसमें जो किलो जूल पर मोल में एनर्जी टर्म्स लिए जाएँगे वो नेगेटिव में लिए जाएंगे, ठीक है। Electron gain enthalpy of some elements depend on the size and effective nuclear charge. तो आपके साइज के ऊपर डिपेंड करता है और जो, अ, प्रभावी नाभिकीय आवेश यानी कि इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज उसके ऊपर डिपेंड करती है electron gain enthalpy. Okay, negative values indicate the energy is given out when an atom accept electron. तो इलेक्ट्रॉन जो है एक्सेप्ट जब करता है तो उसको एनर्जी जो है दी जाती है, गिवन आउट सॉरी, तो उस स्थिति में जो है इसीलिए जो थर्मोडायनेमिक्स है उसके अकॉर्डिंग जो है यहाँ पर साइन जो है नेगेटिव लिया जाता है, नेगेटिव वैल्यू ली जाती है, ठीक है। ये आप कुछ देख सकते हैं, कुछ इस प्रकार की वैल्यूज है इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी की किलोजूल पर मोल में, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ वैल्यू जो है वो ये सारी एक्सपेरिमेंटल वैल्यू है, यहाँ पर कुछ वैल्यू पॉजिटिव भी है, देख सकते हैं आप। तो ये जो वैल्यू पॉजिटिव है इसका मतलब वहां पर इलेक्ट्रॉन को ये इनकी जो टेंडेंसी है वो आपका पॉजिटिव आयन बनाने की है, ठीक है। इनकी जो टेंडेंसी है वो पॉजिटिव आयन बनाने की पूरी तरीके से है, इसलिए ये नेगेटिव जो है नहीं बनाते। आप जबरदस्ती जो है नेगेटिव आयन बनवाएंगे तो बाहर से एनर्जी देनी पड़ेगी, इस वजह से इनके जो पॉजिटिव साइन हुआ है। बाकी सब आप देख सकते हैं नेगेटिव साइन इसके अंदर देखा जा सकता है। तो ओवरऑल अगर हम कुछ ट्रेंड देखें, although there are some irregularities overall the electron gain enthalpy of the elements become more negative in going from left to right. तो यहाँ पर भी अगर हम देखा, देखें तो लेफ्ट टू राइट जाने में जो है इलेक्ट्रॉन जो गेन एंथैल्पी है वो ज़्यादा नेगेटिव उस यानी कि उसकी जो वैल्यू है वो ज़्यादा नेगेटिव होती चली जाएगी जब हम लेफ्ट टू राइट जाएंगे, एंड टॉप टू बॉटम जाने में वो ज-, उतनी ज़्यादा नेगेटिव नहीं होगी, ठीक है। तो ये इसका एक जनरल ट्रेंड देखा जा सकता है इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी का, ठीक है। अगला है हमारे पास नेक्स्ट प्रॉपर्टी, वो है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, जिसको हम क्या कहते हैं, विद्युत ऋणात्मकता भी कहा जाता है। In 1931 Pauling defined the electronegativity of an atom as the tendency of the atom to attract electron to itself when combined in the compound. तो एक जो इलेक्ट्रॉन है जब वो किसी भी कंपाउंड के अंदर कंबाइंड होता है एटम, तो उस स्थिति में जो है कौन जो है ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा, जो ज़्यादा इलेक्ट्रॉन खींचेगा तो वो ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा। अब जैसे यहाँ पे एच और Cl में ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव Cl होता है तो ये खींच लेगा तो ये इस पर पार्शियल नेगेटिव चार्ज ले आएगा और ये पार्शियल पॉजिटिव हो जाएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों ये कुछ चीज़ें होती हैं। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बेसिकली कब देखी जाती है, जबकि एटम के अंदर वो सॉरी एटम जो है किसी कंपाउंड के अंदर combine. The implication of this is that when an covalent atom is form the atom will have negative charge, slightly negative charge. ये स्लाइटली नेगेटिव के लिए होता है, delta negative, and consequently the other atom will slightly positive charge. Okay, अगर हम देखें कि पॉलिंग जो है उन्होंने इलेक्ट्रोनेगेटिव वैल्यू के लिए ये चार्ट दिया था, तो उसके अंदर हम देख सकते हैं कि ये हाइड्रोजन और यहाँ से इंक्रीज हो रहा है। इसी प्रकार लिथियम और बेरिलियम से बोरोन, और इस प्रकार से हम आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर वन, वन पॉइंट फाइव, फिर two, two point five, three point one, three point five, four point four, तो एक एक इंक्रीज देखा जा सकता है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के अंदर, क्योंकि यहाँ पर जो एटम्स हैं उनकी तो इलेक्ट्रॉन देने की टेंडेंसी है, लेने की नहीं है। लेकिन जैसे जैसे हम इधर को बढ़ते हैं तो उन इलेक्ट्रॉन लेने की टेंडेंसी बढ़ जाती है, क्योंकि आउटर मोस्ट जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उसमें हर कोई अपना ऑक्टेट पूरा करना चाहता है एक जनरल रूल के अकॉर्डिंग। तो इस स्थिति में जो हेलोजन जो है वो ज़्यादा, सबसे ज़्यादा जो है यहाँ पर इलेक्ट्रोनेगेटिव हो जाते हैं, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन की रिक्वायरमेंट इनको होती है। ठीक है, उसी और जब हम डाउन द ग्रुप जाते हैं तो हम देख सकते हैं कि एक ग्रेजुअली डिक्रीज देखा जा सकता है, हल्का हल्का डिक्रीज देखा जा सकता है। ठीक है, क्योंकि आपको पता है कि साइज ऑफ जो एटम है वो बहुत तेजी से इंक्रीज होता है। नेक्स्ट देखिए आपके पास, और ये जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है ये बेसिक प्रॉपर्टी से आपका रिलेटेड होती है। The basic property of elements are inversely related to the electronegativity. Inversely related यानी कि एक चीज अगर बढ़ेगी तो दूसरी चीज घटेगी। The descending, thus on descending on the main group the electronegativity decrease and basic property increase. तो जब हम नीचे जा रहे हैं तो हमने देखा कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी तो डिक्रीज हो रही है, लेकिन जो बेसिक प्रॉपर्टी है वो इंक्रीज हो रही है। इसी प्रकार से अगर हम पीरियड में अक्रॉस द पीरियड चलते हैं तो उसमें आपके इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इंक्रीज होती है, लेकिन आपका वो एलिमेंट है वो लेस बेसिक होते चले जाते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से हमारे पास ये कुछ ट्रेंड्स देखे जा सकते हैं। उसके अलावा एक लास्ट चीज इसमें और है, वो देख लेते हैं, एनोल एनालमस property of second period elements. तो दूसरे जो पीरियड है उसके एलिमेंट्स के कुछ बिहेवियर होते हैं एनोलिमस सेकंड और third period. Basically the elements of second short periods are lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine and आपका iron, ठीक है ना। तो lithium is similar to magnesium in the many of its properties, beryllium is similar to the aluminium, it is referred as a diagonal relationship. तो हम यहाँ पर जब हम सेकंड और थर्ड ग्रुप के अंदर देखते हैं तो ये चीज हमें प्रोमिनेंटली दिखाई देती है कि जो लिथियम है उसकी जो प्रॉपर्टीज है वो सिमिलर है कुछ किसके साथ, मैग्नीशियम के साथ, और जो बेरिलियम है उसकी एल्यूमिनियम के साथ, बोरोन की सिलिकॉन के साथ। तो इनको कहा जाता है बेसिकली डायगोनल रिलेशनशिप, यानी कि आपका डायगोनल का क्या कहते हैं हिंदी में, विकर्ण संबंध इसको हिंदी में कहा जाता है। तो इसमें क्या होता है, the type and the strength of bond formed and the properties of compound are often similar although the valency is different. Valency different होने के बावजूद भी इनमें जो इनकी बॉन्ड स्ट्रेंथ है और प्रॉपर्टीज हैं अदर, वो काफी ज्यादा इनके अंदर सिमिलरिटी पाई जाती है। The diagonal relationship arise because of effect of both size and charge. तो साइज और चार्ज दोनों का ही जो है इफेक्ट इसमें पड़ता है। On moving down the group the size increases and the polarization power decreases. तो यहाँ पर जब हम डाउन द ग्रुप जाएँगे, आपका कहाँ से लेकर कहाँ तक, लिथियम से लेकर सोडियम तक, तो हमारे पास जो साइज है वो तो इंक्रीज होता है, लेकिन उसके साथ साथ जो हमारे पोलराइजेशन पावर बोले तो इसमें जो atomic radii हो गया आपका, आयनिक रेडियाई, ये जो चीजें होती हैं जैसे आयनिक चार्ज हो गया, आयनिक रेडियस, तो ये आपका डिक्रीज हो जाती है। तो कहीं ना कहीं जो दोनों चीजें हैं वो आपस में एक दूसरे को कैंसिल आउट करती हैं। On moving diagonally these two effective, these two effects partially cancel each other, so the there is no marked change in property. तो ये दोनों चीजें एक दूसरे को जो है वो आपस में कैंसिल करती हैं, जिसके कारण से जो राइज हुआ है यहाँ पर ड्यू टू आपका साइज के इंक्रीज के कारण वो बैलेंस हो जाता है, ठीक है। तो इस कारण से सिमिलर प्रॉपर्टी शो किया जाता है डायगोनल रिलेशनशिप में, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को ये समझ में आया होगा जो भी चीजें मैंने बताई हैं। तो इस वीडियो के अंदर इतना ही काफी है दोस्तों। अब हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर जो है इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस देखेंगे ताकि हमें आइडिया हो कि इस प्रकार से किस प्रकार के क्वेश्चंस इसमें पूछे जाते हैं, ठीक है। तो अभी के लिए इतना काफी है। Thank you so much, have a good day.